नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों nta ugc net विषय हिंदी की हमारी तैयारियां चली हैं दोस्तों। तो आज का हमारा विषय है Vidyapati aur unki padavali. तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देख लेते हैं दोस्तों Vidyapati के जीवन परिचय के बारे में थोड़ी सी जानकारी कि वो कौन थे और कब उनका जन्म हुआ, कौन उनके गुरु रहे और कहाँ कहाँ पर वो किस किस राजा के दरबार में दरबारी कवि के रूप में रहे। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं कि Vidyapati का जो जन्म हुआ था वो हुआ था 1350 ईस्वी में बिहार प्रांत के दरभंगा जिले के विपसी नामक गांव में। तो दोस्तों देखिए कई बार एग्जाम में यहाँ से प्रश्न पूछ लिया जाता है कि इनका जो जन्म कब हुआ था, 1350 में। जैसे कि हम अभी देख भी रहे हैं कि एनटीए ने अपनी जो Ugc net exam की जो डेट है वो निकाल दी है। तो हमारे जो हिंदी विषय है दोस्तों उसमें बहुत सारे एग्जाम आपको पता होगा कि इस बहुत सारे प्रश्न जो हैं वो किस तरीके से पूछे जाते हैं, इस तरीके से ही पूछे जाते हैं जिसमें को हम कालक्रम अनुसार कहते हैं। तो उनमें हमें चाहे उनकी डेट्स हो चाहे उनकी रचनाओं की डेट्स हो, उन सबको क्या करना है, हमें याद करना है। तो देखिए इनका जन्म बहुत आसान है याद रखना, 1350 से लेकर के मृत्यु इनकी कब है, 1450, मतलब 100 साल जिए ये पूरा, ठीक है, 100 साल। तो अगली बात है देखिए Vidyapati के गुरु का नाम क्या था, पंडित हरि मिश्र। तो इनके जो दोस्तों पंडित हरि मिश्र थे वो इनके क्या थे, गुरु थे। अगली है कि Vidyapati तिरहुत के राजा शिव सिंह और कीर्ति सिंह के राज दरबार कवि थे, या दरबारी कवि भी इनको कहते हैं कि ये जैसे कि हम हिंदी साहित्य का आदिकाल पढ़ रहे हैं तो अधिकतर जो कवि हुए हैं वो कैसे कवि हुए हैं, दरबारी कवि ही हुए हैं। और जो Vidyapati भी है वो भी क्या रहे हैं, दरबारी कवि रहे हैं शिव सिंह और कीर्ति सिंह के राज दरबार में। कीर्तिलता इन्होंने किसके लिए लिखी थी दोस्तों, कीर्ति सिंह के लिए लिखी थी। और जो कीर्ति पताका थी वो लिखी थी इन्होंने शिव सिंह की वीरता और उसकी उदारता के प्रति, ठीक है। तो शिव सिंह के लिए इन्होंने लिखी कीर्ति पताका और कीर्ति सिंह के लिए इन्होंने लिखी कीर्ति लता। तो ये याद रखना दोस्तों, कई बार एग्जाम में हो सकता है इस तरीके से भी इसको पूछ लिया जाए। Vidyapati से अक्सर कोई ना कोई प्रश्न किसी भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, हिंदी से संबंधित एग्जाम में, तो इसको आप ध्यान से देख लीजिएगा कि कीर्ति लता जो है, कीर्ति लता कीर्ति सिंह के लिए, जबकि कीर्ति पताका शिव सिंह की वीरता और उदारता के लिए, ठीक है दोस्तों। अगला है देखिए कि इन्हें श्रृंगार रस के कवि कहा जाता है। इन्हें श्रृंगार रस का क्या कहा जाता है दोस्तों, कवि कहा जाता है। कुछ लोग कहते हैं कि ये भक्त कवि हैं और कुछ कहते हैं ये रहस्यमय कवि हैं। तो आगे हम जानेंगे कि कौन-कौन से वो विद्वान हैं जो इनको श्रृंगार रस के कवि कहते हैं और कौन उनको रहस्यमयी या फिर भक्त कवि मानते हैं। तो अगला जो महत्वपूर्ण बिंदु है दोस्तों, ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि Vidyapati शैव संप्रदाय के कवि थे। तो ये किस संप्रदाय से थे, शैव संप्रदाय से इनको माना जाता है।
क्लियर है? उसके बाद देखिए कि इनकी जो सर्वप्रमुख रचनाएं दोस्तों, जो इनकी प्रमुख रचनाएं हैं कीर्तिलता, कीर्ति पताका तथा पदावली, ये तीन इनकी बेहद महत्वपूर्ण रचनाएं हैं दोस्तों। इनसे संबंधित कई बार प्रश्न पूछ लिया जाता है कि कीर्तिलता या कीर्ति पताका की भाषा कई बार पूछी जाती है कि इसमें कौन सी भाषा है। तो कीर्तिलता और कीर्ति पताका जो इनकी दो प्रमुख महत्वपूर्ण रचनाएं हैं दोस्तों, इनकी जो इन्होंने भाषा लिखी है वो है अवहट्ट, और जबकि पदावली इनकी जो है वो मैथिली हिंदी में है दोस्तों। क्लियर है? अगला कि कीर्तिलता की रचना जो इन्होंने की थी दोस्तों वो की थी भृंग भृंगी संवाद के रूप में। तो देखिए जो रासो साहित्य के अंतर्गत हमने पृथ्वीराज रासो को पढ़ा था वो था शुकशुकी संवाद, और ये है भृंग भृंगी संवाद। तो भृंग भृंगी संवाद जो होता है दोस्तों वो होता है भौरे और उसकी प्रेमिका का संवाद। इनकी मृत्यु की अगर बात करें दोस्तों तो 1450 ईस्वी में इनका क्या हो गया था, देहावसान हो गया था। तो ठीक है, पूरा 100 साल ये जिए। ये था इनके जीवन वृत्त के बारे में थोड़ा सा कि कौन कौन सी इन्होंने प्रमुख रचनाएं रची और किस रस के ये कवि माने जाते हैं और कौन सा संप्रदाय था इनका। क्लियर है दोस्तों? अब हम देख लेते हैं आगे कि Vidyapati aur unki padavali. तो यही हमारे पाठ्यक्रम में भी शामिल है दोस्तों, जो इकाई दो है हमारी, उसमें इस चीज को शामिल किया गया है उनकी पदावली के बारे में। ठीक है, Vidyapati और उनकी पदावली। तो देखिए पदावली में उन्होंने अपने समय की प्रचलित मैथिली भाषा का व्यवहार किया। ये हमने पहले भी पढ़ लिया कि उन्होंने इसमें किस भाषा में लिखा है पदावली को, वो है इनकी रचना मैथिली भाषा में। ठीक है, और इसी पदावली के आधार पर ही दोस्तों इनको मैथिल कोकिल कहा जाता है। मैथिल कोकिल की उपाधि भी इनको दी गई है, तो वो इसी रचना के आधार पर दी गई है इनको। ठीक है, तो इस पदावली में देखिए क्या है कि इसमें इन्होंने श्री कृष्ण और जो राधा हैं उनके प्रेम का एक तरीके से चित्रण किया है और उन्हें साधारण स्त्री पुरुष के रूप में उन्होंने क्या किया है, चित्रित किया है। तो इसीलिए कहा जाता है इनको कि ये श्रृंगारिक कवि हैं, न कि भक्त कवि हैं, क्योंकि इसमें इन्होंने राधा और कृष्ण के साधारण जनता के रूप में उनको एक तरीके से पेश किया है, इसलिए उनको क्या कहा जाता है कि ये श्रृंगारी कवि हैं। तो पदावली के आधार पर ही उन्हें श्रृंगारी कवि भी कहा जाता है। इसमें राधा कृष्ण विषयक श्रृंगार के पद हैं। ठीक है, और ये थी दोस्तों Vidyapati aur unki padavali के बारे में। और आगे देखिए कि पदावली के संबंध में अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग बातें कही हैं दोस्तों। तो उनमें से जो प्रमुख है पदावली में कृष्ण राधा विषयक श्रृंगार के पद हैं। इनके आधार पर इन्हें हिंदी में कृष्ण राधा विषयक श्रृंगारी काव्य के जन्मदाता के रूप में जाना जाता है। तो ये बात कही है दोस्तों डॉक्टर बच्चन सिंह ने अपने आधुनिक हिंदी साहित्य में। तो ये इनका ग्रंथ है, इस पर इन्होंने क्या बात कही है कि पदावली में कृष्ण और राधा विषयक राधा के प्रेम श्रृंगार के पद पद हैं। ठीक है, तो इनके आधार पर ये क्या हैं, श्रृंगारी काव्य के जन्मदाता के रूप में जाने जाते हैं। अगला है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो इन्होंने इनकी जो पदावली को क्या कहा है, श्रृंगारिक पदों की मादकता को नागिन की लहर कहा है। तो पदावली के जो श्रृंगारिक पद हैं उनको मादकता की लहर किसने कहा है, सॉरी उनकी मादकता को अगला देखिए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो निराला ने पदावली के श्रृंगारिक पदों की मादकता को देखिए क्या कहा है, नागिन की लहर। तो ये क्या कहते हैं कि ये इनके जो श्रृंगारिक पद हैं पदावली में, वो एक तरीके से नागिन की लहर की तरह हैं। क्लियर है। अगला है कि जो सबसे महत्वपूर्ण है, ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत ही सस्ते हो गए हैं, उन्हें चढ़ाकर जैसे कुछ लोगों ने गीत गोविंद के पदों को आध्यात्मिक संकेत बताया है, वैसे ही विद्यापति के इन पदों को भी। तो दोस्तों जो लोग विद्यापति को आध्यात्मिक या भक्ति, भक्तकालीन या भक्ति कवि कहते हैं, भक्त कवि कहते हैं, उनके प्रति आचार्य रामचंद्र शुक्ल का ये कथन है कि जो अध्यात्म रंग के चश्मे आजकल वो एक तरीके से कैसे हो गए, सस्ते हो गए हैं कि अगर कोई राधा और कृष्ण के प्रेम की बात कर रहा है तो उन्हें वो क्या लगता है, भक्त कवि ही लगता है। हालांकि ये जो विद्यापति है उनके संबंध में कहीं ना कहीं सही नहीं है, वो क्या है, वो श्रृंगारी कवि ही माने जाते हैं। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का ये कथन बेहद महत्वपूर्ण है, एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है। तो दोस्तों ये भी आपने याद रखना है कि किसके संबंध में कहें, इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो ये है विद्यापति के संदर्भ में। इसके अलावा अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, देखिए दोस्तों इनके बारे में क्या कहते हैं। वो कहते हैं कि गीत गोविंद के रचनाकार जयदेव की मधुर पदावली पढ़कर जैसा अनुभव होता है, वैसा ही विद्यापति की पदावली पढ़कर अपनी कोकिल कंठता के कारण ही उन्हें मैथिल कोकिल कहा जाता है। तो देखिए दोस्तों ये अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी इन्हें क्या कहते हैं कि इनकी जो कोकिल कंठता है, ठीक है, इनकी जो मधुर वाणी, उसी के अनुसार इनको क्या कहा जाता है, मैथिल कोकिल कहा जाता है। चलिए दोस्तों अब हम देख लेते हैं आगे कि विद्यापति द्वारा जो रचित हैं वो दोस्तों जितने भी इनके ग्रंथ हैं, मेनली वो तीन तरह के ग्रंथ हैं दोस्तों, संस्कृत, अवहट्ट और मैथिली के ग्रंथ हैं। ठीक है, संस्कृत के जो देखिए इनके ग्रंथ हैं, कई बार एग्जाम में यहाँ से भी प्रश्न पूछ लिया जाता है कि इनमें से कौन सा ग्रंथ जो है वो विद्यापति का है या नहीं है, तो हमें ये जानकारी होनी चाहिए। ये तीन तो हम सब लोगों को आ जाते हैं, कीर्तिलता, कीर्ति पताका और पदावली। ठीक है, लेकिन इसके अलावा देखिए जो संस्कृत की इनकी कुछ एक रचना है दोस्तों, पुरुष परीक्षा बहुत ही महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछ ली जाती है, शैव सर्वस्व सार, गंगा वाक्यावली, दुर्गा भक्ति तरंगिणी, भू परिक्रमा, दान वाक्यावली, विभाग सार और लिखनावली। तो ये कुछ एक रचना है इनकी दोस्तों जो संस्कृत में है, और गोरक्ष विजय इनका क्या नाटक है। ठीक है दोस्तों, तो जो ये गोरक्ष विजय है दोस्तों, इसका जो गद्य भाग है वो संस्कृत में है तथा जो पद्य भाग है दोस्तों वो किसमें है, वो मैथिली भाषा में है। तो इसका भी याद रखना है कि गद्य भाग किसमें है, गद्य भाग इसका संस्कृत में, जबकि पद्य भाग जो है वो मैथिली भाषा में रचित है। इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है दोस्तों, तो आप इसको भी याद कर लीजिएगा। ये थे दोस्तों कि विद्यापति द्वारा रचित जो ग्रंथ हैं कौन कौन से थे। कीर्तिलता, कीर्ति पताका, इनको मैंने पहले भी बता दिया था कि यह वट भाषा के हैं और मैथिली की पदावली, और इसी के चलते इनको मैथिल कोकिल कहा जाता है। आगे है दोस्तों कि विद्यापति किस तरीके के कवि थे।
जैसे कि हमने पहले ही पढ़ा कि ये भी काफ़ी एक तरीके से विवाद का विषय है। कुछ कहते हैं कि ये श्रृंगारी कवि हैं, कुछ कहते हैं भक्त कवि हैं और कुछ कहते हैं कि ये रहस्यमयी कवि हैं। तो विद्यापति से संबंधित देखिए पहले से लेकर के अंत तक, मतलब इस तरीके के प्रश्न एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, ठीक है ना, कि कौन सा विद्वान उन्हें क्या कहता है, श्रृंगारी कवि कहता है, कौन सा उन्हें भक्त कवि कहता है। तो ये मिलान या असंगत युगम वाले जो प्रश्न आते हैं दोस्तों उनमें पूछा जा सकता है इस तरीके से, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए जो श्रृंगारी कवि इनको मानते हैं वो मानते हैं हरप्रसाद शास्त्री, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, रामकुमार वर्मा और रामवृक्ष बेनीपुरी। तो देखिए दोस्तों इसमें तीन चीजें कॉमन आ रही है, राम राम राम। तो एक रामचंद्र शुक्ल है, एक रामकुमार वर्मा है, एक रामवृक्ष बेनीपुरी है। तो इसको आप ट्रिक इस तरीके से भी अपना सकते हैं कि जैसे मैंने बनाई थी हर राम, हर राम का मतलब या हर से हरप्रसाद शास्त्री, राम से तीन राम, ठीक है, रामचंद्र शुक्ल, रामकुमार वर्मा और रामवृक्ष बेनीपुरी, या हरे राम भी आप इसको कह सकते हैं, हरे राम। हरे से मतलब है हरप्रसाद शास्त्री, रामचंद्र शुक्ल, रामकुमार वर्मा, रामवृक्ष बेनीपुरी। तो हरे राम से अभिप्राय है श्रृंगारी कवि, ठीक है। हालांकि राम जो है श्रृंगारी नहीं थे, लेकिन यहाँ पर हम उनको याद करने के लिए क्या करेंगे, इस तरीके से याद रखेंगे, ठीक है। फिर आते हैं आपके भक्त कवि, जो भक्त मानते हैं कि जो विद्यापति है वो भक्त कवि हैं। तो देखिए इनमें से कौन कौन है, ब्रजनंदन सहाय, श्याम सुंदर दास और हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो इसको इस तरीके से याद रखिए कि ब्रज के श्याम हजार, तो जिस तरीके से गोपियां क्या थी, हजारों थी, उसी प्रकार याद रखो कि ब्रज के श्याम हजार। तो ब्रज से ब्रजनंदन सहाय, श्याम से श्याम सुंदर दास और हजार से हजारी प्रसाद द्विवेदी। क्लियर है दोस्तों। अगला है रहस्यमयी, जो ये कहते हैं कि रहस्यमयी है विद्यापति। तो उनमें से जॉर्ज ग्रियर्सन, नगेंद्रनाथ गुप्त और जनार्दन मिश्र। तो इनको इस तरीके से याद रखिए कि गिरी गुप्त मिश्री, ठीक है, जो मिश्री छुपाई हुई थी वो क्या है, गिर गई। गिरी से मतलब है जॉर्ज ग्रियर्सन और गुप्त से नगेंद्रनाथ गुप्त और मिश्री से जनार्दन मिश्र। तो इस तरीके से भी आप याद रख, रख सकते हैं दोस्तों। आपको जो जैसी ट्रिक लगे, अब सिर्फ ट्रिक को आपने अपनाना है, उसको याद रखना है कि अब इस तरीके से हमने याद करना है और अपने एग्जाम को क्रैक करना है। तो ये था दोस्तों विद्यापति से संबंधित थोड़ी सी जानकारी कि वो किस तरीके के कवि थे। अब हम देख लेते हैं कि इनको क्या-क्या उपाधियां भी दी गई थी। ये भी बेहद महत्वपूर्ण है दोस्तों, कई बार तीन चार उपाधियां इनकी यहाँ गिना दी जाएंगी और इनमें से इस तरीके से पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सी उपाधि जो है विद्यापति को दी गई या कौन सी नहीं है। तो यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो देखिए, अभिनव जयदेव, कवि शेखर, कवि कंठार, नव कवि शेखर, खेलन कवि, दशावधान, पंचानन और मैथिल कोकिल। तो ये इनकी जो महत्वपूर्ण उपाधियां हैं दोस्तों, ये इनको प्रदान की गई हैं। आगे है उसके बाद इनकी जो प्रसिद्ध पंक्तियां हैं, तो देसिल बना सब जन मिठा तै तैसन जपहों अवट्ठा, तो ये भी कई बार एग्जाम में पूछ ली जाती हैं। और बालचंद विद्या वहु भाषा दुहु नहीं लगी ही दुजन हंसा, तो ये भी एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है। तो ये इनकी दो सबसे प्रसिद्ध पंक्तियां दोस्तों, इनको भी हमें थोड़ा सा याद रखना जरूरी है। हालांकि पहली वाली पंक्ति तो सब लोगों के जहन में हमेशा ही रहती है, लेकिन दूसरी वाली को भी आप देख लें। इसके अलावा और भी मिल जाएंगी दोस्तों आपको अपनी किताबों में, तो आप उनको भी देख सकते हैं। आगे दोस्तों कि बच्चन सिंह ने इन्हें जातीय कवि कहा है। तो देखिए जातीय कवि किसने कहा है, किसने कहा इन्हें? बच्चन सिंह ने। हरप्रसाद शास्त्री ने क्या बोला है? पंचदेवो उपासक। तो पंचदेवो उपासक किसने कहा? हरप्रसाद शास्त्री ने। और श्रृंगार रस के सिद्ध वाक कवि ये कहते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो ये था दोस्तों विद्यापति के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और हमारे चैनल को subscribe करना न भूलें। फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।